आशुतोष महाराज जी की जय, सच्चे दर्बार की जय, गुरु भाईयों और बहनों, एक बार गुरु देव श्री आशुतोष महाराज जी अपने गायक शिश्यों के साथ बैठे थे। उन्हें एक भजन की धुन सिखा रहे थे। पहले महाराज जी कुछ पंक्तियां गात फिर स्वामी भाई उनको वैसे ही सुर्तल सहित दोहराते। तब ही भाईयों ने देखा कि जैसे ही महाराज जी गाने लगते, तो बाहर बरामदे में मोर नाचने लगता। फिर जब भाई गाना शुरू करते, तो मोर नाचना बंद कर देता। ये सिलसिला काफी देर तक च प्यान हैं। तब ही तो जब आप यानी सुरों के सर्टाज गाते हैं, तो वह खुशी से नाच उपता है और हम बेसुरों को सुनकर उसके पाउं जम जाते हैं। इसके बाद सभी गुरू भाई फिर अभ्यास में लग गए। थोड़ी देर ही हुई होगी कि वह मोर हुआ महाराज जी के पास आया और महाराज जी के हात पर काट कर चला गया। सभी स्वामियों के हृदय में ऐसी पीरा की लहर उठी, जैसे मानो मोर ने उनके हात पर ही काता हो। एक की यह पीरा तो गुस्से में बदल गयी। स्वामी भाई बोले, महाराज जी, अभी तो हम इसकी प्रशंसा कर रहे थे पर अब बताओ अकारण ही यह मूर आपको आहत कर गया महराज जी स्वामी जी को शान्त करते हुए बोले अरे इतना गुस्सा क्यों भला अपनी अल्प ग्रिष्टी को उसकी अल्प बुद्धी क्यों बता रहे हो वह हमें काट कर थोड़े न गया है तुम सब तो गाने में व्यस्त थे और हम तुम्हें सुनने में इसलिए हमें से किसी को पता ही नहीं लगा कि कब एक ततया हमारे हाथ पर आकर बैग गया उस मौर ने दूर से ही ये देख लिया इसलिए वह दौरता हुआ आया और उसे उड़ा गया मौर ने हमें चोट नहीं पहुँचाई बलकि हमारी सेवा की है ये सुनना था कि कक्ष में उपस्थित सभी गुरु भायों की आँखे नम हो गई और मन में यही भावो था सारी सृष्ठी सभी जीव जन्तु महाराज जी की सेवा में इतने तक पर है तो हम क्या उनकी सेवा करेंगे तो गुरु भायों और बहनों मैं अपनी वानी को यही विराम देती हूँ ऐसी ही महाराज जी के और प्रसंग सुनने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें बोलिये आशुतोष महाराज जी की जए सच्चे दर्बार की जए